पूरे दुनिया का लक्ष्य आज भारत के तरफ लग, लगा है, क्योंकि आज भारत में विश्व चषक क्रिकेट की सेमीफाइनल खेली जा रही है मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में। भारत विरुद्ध न्यूजीलैंड ये सामना होने वाला है और इसके तरफ सबकी नज़रें लगाए बैठे हैं लोग। तो जिस तरह से इंडिया टीम खेल रही है, ये विश्व चषक में उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा है, आ, क्या कहते हैं, उन्नीस सौ पचहत्तर और 79 विश्व चषक खेल चुके तेज तर्रार गेंदबाज KARSAN GHAVRI सर अपने अपने साथ है, उनसे बातचीत करेंगे। सर, आज तो सेमीफाइनल होने जा रहा है, कैसे देखते हैं आप इस, इसकी तरफ?
देखिए, जिस तरह से भारत की टीम you know जो परफॉर्म कर रही है और लगातार नौ मैच जीत चुकी है और अभी नॉकआउट स्टेजेस में ऐसा you know माहौल अभी ये हो रहा है कि सिर्फ you know ये सेमीफाइनल वानखेड़े स्टेडियम में आज नहीं जीतना है, ROHIT SHARMA को अहमदाबाद में Trophy उठानी है और वो हमारे अंदर पूरी भारत की टीम में वो काबिलियत है, क्योंकि इतनी अच्छी टीम है, इतने अच्छे बैट्समैन हैं और सारे लकीली सब फॉर्म में है। इतनी अच्छी जो बॉलिंग अटैक है ना, मैंने आज तक मतलब you know Indian cricket history में अब तक नहीं देखी है कि हमारे पास you know quality तीन फास्ट बॉलर है, you know दो क्वालिटी you know spinner है रविंद्र जडेजा एंड कुलदीप यादव, और एक बाहर बैठा हुआ है रविचंद्रन अश्विन, उनको मौका नहीं मिल रहा है। लेकिन हमारी जो बेंच स्ट्रेंथ है ना, इतनी अच्छी है कि ये Trophy अगर हम आ, इंडिया नहीं जीती तो हम लोग आ, पूरा हिंदुस्तान नहीं, ग्लोबली जितने भी क्रिकेट के चाहने वाले हैं वो बहुत मायूस होंगे। लेकिन मुझे भरोसा है, मुझे इतनी उम्मीदें हैं जैसे सब लोगों की है क्रिकेट के चाहने वालों की, कि हिंदुस्तानी Trophy उठाएगा।
सर, अब आपके जो आप जब क्रिकेट खेलते थे, तेज गेंदबाज अकेले आप उस टाइम पे 100 विकेट ले चुके थे, वैसे बॉलर की तब जरूरत थी इंडिया के लिए। उस तरह से देखा जाए तो आज की टीम में बॉलिंग जो, बॉलिंग जो बाजू है वो कैसे देखते हैं?
देखिए साहब, you know उस वक्त का दौर, क्रिकेट का दौर अलग था। ना तो हमारे पास कोई बॉलिंग कोच था, ना हमारे पास कोई ट्रेनर था, ना हमारे पास कुछ डाइटिशियन था, ना हमारे पास कोई कोई भी नहीं था। सिर्फ you know पंद्रह खिलाड़ियों की टीम होती थी और एक मैनेजर होता था, और उसके अलावा कोई टीम मीटिंग नहीं होती थी, कोई स्ट्रेटेजी नहीं होती थी, कोई टीम मतलब you know game plan नहीं होता था, कोई फील्ड प्लेसमेंट किसको कहाँ रखना है वो सिर्फ कैप्टन ही करता था।
इतनी अवेयरनेस नहीं थी उस वक्त, यू नो 75 में या 79 में भी। और आप स्टेटिस्टिक वाइज देखिए तो आपको लगेगा, आपको मालूम पड़ेगा कि 75 में हमारा परफॉर्मेंस कैसा था। हम लोग सब मैच हार गए थे except you know we won only one game against East Africa. और 79 में हम लोग तीनों मैच हार गए थे। ये दोनों वर्ल्ड कप में हम क्वालिफाई भी नहीं हुए थे। लेकिन उस वक्त you know one day cricket कैसे खेला जाता है हम लोग को किसी को आइडिया ही नहीं था। लेकिन 1983 में Kapil Dev की टीम ने जो नीम डाला और जो उत्साह यू नो टीम में पैदा किया, मैं Kapil Dev, सिर्फ Kapil Dev और उसकी टीम को, पूरी टीम को, लेकिन Kapil Dev was the man. He had a faith, he had a belief कि इनिशियल स्टेजेस में अगर हम लोग वेस्ट इंडीज़ को लीग मैच में हरा सकते हैं तो final तक क्यों नहीं पहुंच सकते हैं, या final पहुंचने के लिए भी उसका you know 175 against Zimbabwe वो बहुत यू नो अहम अहमियत रखता है, क्योंकि अगर वहाँ पर वो 175 Kapil Dev ने नहीं किया होता और हम अगर वो मैच हम हार जाते या मैच यू नो बरसात की वजह से या कोई दूसरी वजह से अगर नहीं होती और हम क्वालिफाई नहीं करते थे, लेकिन वो मैच हम लोग अच्छी तरह से जीत गए। और उसके बाद इंडियन टीम ने एक बार सेमीफाइनल में आया against England at Old Trafford, वो मैच हराया और फिर final में आए। उस वक्त भी आप मानोगे नहीं बेटो, मैं तो हम तो कपिल और बाकी सारे खिलाड़ियों से बातें करते रहते हैं every now and then. Final match के टाइम 83 में Kapil Dev ने मीटिंग बुलाया कि देखो भाई कल बहुत बड़ा मैच है, final मैच है और लीग मैच में हमने वेस्ट इंडीज़ को हराया है और अभी भी हम लोग वही टीम को हरा सकते हैं। और उसने अपना स्पीच वो स्टार्ट किया। उसने खाली इतना ही बोला कि जवानों कल यू नो जम के लड़ना है और अच्छा प्रदर्शन करना है, अच्छा यू नो खेलना है, और ये टीम को हमने जब लीग में हराया है तो अभी भी हरा सकते हैं। ऐसा करके वो बंद हो गया, मतलब उसका स्पीच ख़त्म हो गया। तो सामने सारे खिलाड़ी बैठे थे, दिग्गज लोग हैं, like you know Sunil Gavaskar, Dilip Vengsarkar, Ravi Shastri, ये वो सब, श्रीकांत। तो उन लोगों ने बोला कि नहीं कपिल और कुछ आगे बोलेगा। उन लोगों ने बोला कि कपिल आगे, बोला आगे कुछ नहीं, कल जाके खेलो, अपना खेल दिखाओ और make sure you know we enjoy the cricket and make sure we win, कि ये हमारे हिंदुस्तान के लिए और जितने भी ग्लोबली क्रिकेट के चाहने वाले हैं उनको लगे कि नहीं इंडिया टीम कुछ कर सकती है। और उसने Kapil Dev की 1983 की टीम ने इंडियन टीम, इंडियन क्रिकेट में इतना बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन लेके आया कि जो आज तक, आज तक इंडियन टीम पीछे मुड़ के नहीं देख रही है।
सर, आप आज के मैच को जिस तरह से देख रहे हैं कि बॉलिंग पे ज़्यादा जिम्मेदारी रहेंगी, क्योंकि क्रिकेट बैटिंग साइड अपनी बहुत पैक है, पूरी तरह से परिपूर्ण है, बॉलिंग भी अभी है, लेकिन न्यूजीलैंड को कम, कम लेखा नहीं, कम नहीं देखा जा सकता।
देखिए साहब, इसके अंदर क्या है, आप यू नो स्टेटिस्टिक वाइज जाओगे तो हिस्ट्री के अंदर न्यूजीलैंड 5 बार जीता है, इंडिया 3 बार जीता है। लेकिन अभी स्टेटिस्टिक वगैरह ठीक है, वो पन्नों के लिए, हिस्ट्री के लिए ठीक है, लेकिन जिस तरह से हमारा प्रदर्शन हो रहा है, हमारा जो परफॉर्मेंस हो रहा है, हम लोग उसको मारेंगे इधर यू नो वानखेड़े स्टेडियम में आज ही। और जहाँ तक परफॉर्मेंस का सवाल है कि जैसे हमारे पास जो बैट्समैन है सारे, यू नो आप यू नो ओपनिंग बैट्समैन से लेके ROHIT SHARMA, शुभमन गिल, विराट कोहली, अयंगर, सूर्य कुमार, जडेजा, डाउन द लाइन 6-7 बैट्समैन हैं और सारे अच्छे फॉर्म में हैं। उसमें से 2 क्लिक हो गए ना तो हम लोग 300 350 के आसपास तो पहुंच ही जाएंगे। के एल राहुल, और as far as the bowling is concern, मैंने जैसे अभी आपको बताया कि this is the best in the bowling attack we have in the history of Indian cricket. We have a 3 good you know quality fast bowler in Mohammed Shami, Mohammed Siraj and Bumrah and Ravindra Jadeja and Kuldeep Yadav. देखो 5 बॉलर बहुत हो गए और हमारी फील्डिंग का स्टैंडर्ड भी बहुत ऊपर गया है। क्यों? क्योंकि आ, हमारे यहाँ पर अभी सब you know like you know professional सुविधाएं हैं। यू नो ट्रेनर है, फील्डिंग कोच है, बॉलिंग कोच है, बैटिंग कोच है, सब कुछ है। और देखिए ये सब सिर्फ यू नो अपने लिए नहीं खेल रहे हैं, ये अपनी कंट्री के लिए खेल रहे हैं। और you know to play for India is is a very big honour. I mean you you इतने 130-40 करोड़ लोगों में 11 में अंदर आना और उसके बाद परफॉर्म करना, वो बहुत बड़ी बात होती है।
सर, आपने बॉलिंग में अपना करियर शुरुआत किया, उसके बाद जब अपने क्रिकेट से थोड़े दूर गए तो कोचिंग करना चालू किया। आपका शिष्य आज टीम में दिख रहा है शुभमन गिल के नाम के हिसाब से, तो आपके शिष्य को क्या संदेश देंगे और कैसे आपको लगता है आज ज़्यादा परफॉर्मेंस दिखेंगे उनका?
नहीं, सिर्फ यू नो मैं शुभमन गिल को My best wishes are always there, not only to him but the entire INDIAN CRICKET TEAM, कि हम सब यही चाहते हैं कि वो अच्छा करे, अच्छा प्रदर्शन करे, अच्छा खेले और यहाँ पर जीते और कप उठाना चाहिए 19 तारीख को अहमदाबाद में। और my best wishes are always there with INDIAN CRICKET TEAM.
Thank you sir अपने ईटीवी से बात करने के लिए। कैमरा पर्सन अनिल निर्मल के साथ Prashant Godse, ETV Bharat, Mumbai.